नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आसी राजपूत और आप देखना शुरू कर चुके हैं अपना टॉप भारत दोस्तों महुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना टॉप भारत में आप दोस्तों, हम मौजूद हैं इस तोमें आलू के खेट में, जिस प्रिकार से आप लोग देख पा रहे होंगे, इस तोमें प्लांटर चलना हैं कर ला है और यह जो अलू की फसल है यह लोग त कर सकता है, बहुत लोग थे समय की पैदावार की हैं और सारा आलू कोल्ड इस्टोर में जाता है ये जितना भी आलू है कोई भी यहाँ पे बहुती कम मातरा में जो ब्यापारी होते हैं वो आलू लेते हैं बागी ज्यादातर 90% आलू इसमें कोल्ड इस्टोर में ही जाता है दोस्तों तो अगर हम बात करें चिक्सोना आलू की पैदावार की तो अभी हम आपको तस्वीरों के माद्यम से दिखाएंगे कि काफी बड़ा साइज है आलू का और ये करीबन आप माल लेजिए चार विगा का चक है और 50 पिलस आलू इसमें निकलेगा क्योंकि जो पैदावार है जो आलू का साइज है वो काफी अच्छा है और आप लोग देख भी पा रहे होंगे जिस परकार से हम तस्वीरों के मादन से आपको दिखाना चाहेंगे कि आलू जो है चिक्सोना आलू काफी फेस आलू है और सुकी मिट्टी है ये पीली मिट्टी और देख पा रहे होंगे आप लोग कि बिल्कुल भी कोई चेचक का दाग नहीं है बहुत ही फेस आलू है आप लोग देख पा रहे होंगे इस परकार से और साइज की अगर बात करें तो चिक्सोना आलू इतना अच्छा बड़ा साइज मैंने आभी तक नहीं देखा है जितना अच्छा इसका साइज निकल ला प्रतवीगा का और यह चार बिगा का चाइज का रहे होंगे तो दोस्तों आलू काफी अच्छा निकल ला आ है ठटिया चेतर और कन्यों चेतर की इगर बात करें और जानातर इस साइड में यह दीपाबली के बात का यह आलू है सारा पक्की फसल जानातर यह बोया जाता है आलू और आप लोग देख पा रहा होंगे जिस परकार से काफी अच्छा जो है आलू पैदावार है चिक्सोना आलू की और जब इसकी भराई होगी दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताईएगा कि इसकी जो पैदावार है भराई होने के बाद में आपको दिखा दूँग बित्फ रूफ कि कितना पैकट जो है निकला है एक बिगा का तो मेरे अंदाज से 50-55 निकलेगा यही अनुवान करीबन किसान भाई ने भी बताया है यही अंदाजा बताया कि 50-55 पैकट तक निकलेगा क्योंकि काफी बड़ा-बड़ा साइज है देख पा रहा होंगे आप लेबर जो है यहांपे काम करने लगी है तो दोस्तों कमेंट करके आप लोग जुरूर बताइएगा हमें कि आपके साइड में किस प्रिकार का जो है आलू निकला है कितना पैकट प्रतबीगा निकला है चिकसोना और बात करेंगा लाल गुला लालु की और हाइलेंड खेद में हम वोजू नहीं इसमें आप लोग देख पार ऊच्छिक सोना आलू की जो है बहुत ही कम मातरा में जानातर खाने के लिए पाया जाता है दोस्तों खाने के लिए किसान लोग बहुते हैं तो जाहिर से बात है यह आलू जो है कोल्डि श्टोर में जाएगा और कापी अच्छा जो है पैदावार है आप लोग देख पा रहे होंगे कापी अच्छी पैदावार तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके हैं जरूर बताईएगा कि आपके छेतर में चिक्तोना आलू की जो पैदावार है कैसी है और मुझे कमेंट करके आप बताईएगा तो इसके बाद मैं आपको जो यहां की पैदाबार होगी आलू पैकन में भरा जाएगा तो उसका वीडियो में दे दूंगा दोस्तों धन्नबाद